F1 1 हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो 1 साउंड कर रहा है गन के जैसा, और गन देखते ही लोग क्या करते हैं, हेल्प हेल्प चिल्लाने लगते हैं। यानी कि पावर पॉइंट में यदि आप F1 press करेंगे तो क्या होगा, हेल्प विंडो ओपन होगा। ठीक है, jharkhand gk trick में आपका स्वागत है। आज हम लोग JSSC CGL के कंप्यूटर से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करने वाले हैं। और यदि आपने इस वीडियो को अंत तक देखा और माइंड में याद भी रखा तो आप निश्चित है कि कंप्यूटर में 20 में से 15 से 18 प्रश्न आसानी से कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न पहला है, भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है। ऑप्शंस 4 दिए गए हैं, परम सिद्धि, एरावत, प्रत्युष, मिहिर। और यह प्रश्न करंट डाटा से लिया गया है, आपको यह प्रश्न कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी एरावत। ठीक है, भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन सा है, तो एरावत। एक्चुअली सारे सुपर कंप्यूटर हैं। तो चलिए हम लोग इन सुपर कंप्यूटरों को रैंक वाइज जानते हैं कि वर्ल्ड में इन सुपर कंप्यूटरों का रैंक कितना है। जैसे कि एरावत, इस सुपर कंप्यूटर का पूरे वर्ल्ड में रैंक है 75। ठीक है, और यह कंप्यूटर कहाँ पे इंस्टॉल है, तो यह कंप्यूटर CDAC Pune में इंस्टॉल है। ठीक है, वहीं देखिए परम सिद्धि, इस कंप्यूटर का पूरे वर्ल्ड में कितना रैंक है, तो 131। ठीक है, परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर का वर्ल्ड में कितना रैंक है, तो 131। ठीक है, वहीं देखिए अगला कंप्यूटर कौन सा था, तो प्रत्युष। ठीक है, इस कंप्यूटर का पूरे वर्ल्ड में कितना रैंक है, तो 169। ठीक है, वहीं देखिए मिहिर सुपर कंप्यूटर का पूरे वर्ल्ड में कितना रैंक है, तो 316 यानी कि 316, 316 रैंक है। ठीक है, तो भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर कौन है, तो ऑप्शन बी एरावत। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर कीबोर्ड फंक्शंस की F1 का पावर पॉइंट में इस्तेमाल किया जाता है। और चार ऑप्शंस दिए गए हैं, हेल्प विंडो ओपन करने के लिए, सेव के लिए, कॉपी के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि हमारे कंप्यूटर में टोटल कितने फंक्शंस की हैं, तो टोटल 12 फंक्शंस की हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ठीक है, और यहाँ पे बात हो रही है F1 की, और मैंने इन 12 फंक्शंस की से रिलेटेड सारे महत्वपूर्ण उपयोगों को ट्रिक की सहायता से बहुत ही आसानी तरीके से आपको बता रखा है। तो F1 functions की को मैंने ट्रिक से बता रखा था कि F1 1 हमारा कैसा साउंड कर रहा है, तो गन के जैसा 1 साउंड कर रहा है गन के जैसा, और गन देखते ही लोग क्या करते हैं, हेल्प हेल्प चिल्लाने लगते हैं। यानी कि पावर पॉइंट में यदि आप F1 press करेंगे तो क्या होगा, हेल्प विंडो ओपन होगा। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन ए, हेल्प विंडो। ठीक है, हम लोगों ने याद कैसे रखा, F1 1 हमारा साउंड कर रहा है गन, और गन देखते ही लोग क्या करते हैं, हेल्प हेल्प करके चिल्लाने लगते हैं, भागने लगते हैं। इसका मतलब है यदि आप पावर पॉइंट में फंक्शंस की F1 press करेंगे तो हेल्प विंडो ओपन होगा। ठीक है, फंक्शंस की F1 यदि आप MS word में भी प्रेस करेंगे तो भी आपको हेल्प विंडो ओपन होगा। यदि आप MS Excel में भी प्रेस करेंगे तो भी आपको हेल्प विंडो ओपन होगा। तो चलिए हम लोग पहले इसे प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। तो जैसे कि यह हमारा क्या है, MS word है, और यदि हम फंक्शंस की यहाँ पे F1 press करते हैं तो हेल्प विंडो ओपन होगा। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये हमारा हेल्प विंडो ओपन हो चुका है। ठीक है, वहीं यह हमारा MS Excel है और यदि हम यहाँ पे भी फंक्शंस की F1 press करते हैं तो क्या ओपन होगा, हेल्प विंडो ओपन होगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, और यह हमारा पावर पॉइंट खुला हुआ है और यदि आप पावर पॉइंट में फंक्शंस की F1 press करते हैं तो क्या ओपन होगा, हमारा हेल्प विंडो ओपन होगा। ठीक है, तो फंक्शंस की F1 press करने से MS word हो, MS Excel हो या पावर पॉइंट हो, वहाँ पे क्या ओपन होता है, हेल्प विंडो ओपन होता है। और यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। ठीक है, वैसे फंक्शंस की का कॉम्बिनेशन बना के हम लोग और भी शॉर्टकट्स की बना सकते हैं। जैसे फंक्शंस की F4 के साथ यदि हम लोग अल्ट की को प्रेस करते हैं तो हमारा विंडोज़ ऑफ होता है। ठीक है, क्या होता है, ऑफ होता है। ठीक है, उसी तरह हम लोग फंक्शंस की F12 के साथ कई कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, फंक्शंस की F1 के साथ कई कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे प्रश्न क्या पूछा गया है कि कंप्यूटर कीबोर्ड फंक्शंस की F1 का पावर पॉइंट में इस्तेमाल किया जाता है, यूज किया जाता है तो हेल्प विंडो को ओपन करने के लिए। ठीक है, उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, MS Excel फाइलों का डिफॉल्ट एक्सटेंशन है। ऑप्शन चार दिए गए हैं, .xlsx, .xlw, .wk1, .dox। तो MS Excel फाइलों का डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या है? Option A, .xlsx। ठीक है, एक्सटेंशन एक्चुअली जरूरत क्यों पड़ता है? तो कंप्यूटर को यह पता लग सके कि आखिरकार फाइल कहाँ जाके खुलना है। ठीक है, इसीलिए MS Excel का एक्सटेंशन होता है, MS word का एक्सटेंशन होता है, वीडियो का एक्सटेंशन होता है, ऑडियो का एक्सटेंशन होता है। ठीक है, एक तरह से यह क्या है, फाइलों का चिन्ह है, लोगो है, जिससे यह पता लगता है कंप्यूटर को कि यह फाइल कहाँ जाके खोलना है। ठीक है, वहीं 2003 से पहले MS Excel का फाइल एक्सटेंशन क्या था? तो .xls था। ठीक है, 2003 या 2003 से पहले। वहीं 2007 या उससे आगे 2010, 2013, 2016, 2019 तक का एक्सटेंशन फाइल क्या है? तो .xlsx .XLSX, ठीक है। ये हमारा MS Excel file का एक्सटेंशन है, ठीक है। वहीं अगर MS word की बात करें, ठीक है, MS word 2003 या 2003 से पहले की बात करें, क्या एक्सटेंशन था, तो .doc था MS word 2003 या 2003 से पहले का। वहीं MS word 2007 या 2007 के बाद, जैसे कि 2010 बोलें, 2013, 2016, 2019 तक का MS word का एक्सटेंशन क्या है, तो .docx, ठीक है। तो ये था MS word फाइलों का एक्सटेंशन। वहीं अगर MS PowerPoint फाइलों का एक्सटेंशन 2003 या 2003 से पहले क्या था, तो .ppt, ठीक है। वहीं MS PowerPoint 2007 या 2007 से बाद का, जैसे कि 2010, 2013, 2016, 2019 का फाइल एक्सटेंशन क्या है, तो .pptx, ठीक है। तो ये MS PowerPoint फाइलों का एक्सटेंशन है। इसे आप जरूर माइंड में याद रखें क्योंकि यहाँ से एक ना एक प्रश्न एग्जाम में ज़रूर बनते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा है? इसके चार ऑप्शंस दिए गए हैं, यूनिवैक, PC, ENIAC और माइक्रो कंप्यूटर। तो जैसे कि मैंने आपको कंप्यूटर के मास्टर वीडियो में बता रखा है कि विश्व का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा है, तो ऑप्शन सी इनियक, ठीक है। जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे इनियक कंप्यूटर को, जिसका आविष्कार 1946 में जे परस्पर इकार्ड और जॉन मॉकले के द्वारा किया गया, ठीक है। यह दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था जिसका नाम है इनियक। इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका फुल फॉर्म क्या है? E for electronic, N for numerical और I for integrator and computer, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर को रिफ्रेश करने की कीबोर्ड शॉर्टकट कीज हैं। ऑप्शंस चार दिए गए हैं, फंक्शंस की F5, alt plus functions की F5, functions की F4 या कंट्रोल प्लस F। तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? मैंने आपको फंक्शंस की के शॉर्टकट्स की में एक ट्रिक आपको बता रखा था कि F5, 5 हमारा साउंड कर रहा है फ्रेश, 5 फ्रेश, ठीक है। और 5 बजे उठते ही हमारा मूड कैसा होता है? फ्रेश रहता है, यानी कि F5 से क्या होगा हमारा? रिफ्रेश होगा, ठीक है। तो फंक्शंस की F5 का यूज हम लोग कंप्यूटर को रिफ्रेश करने के लिए करते हैं और यह प्रश्न ना जाने कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए F5, ठीक है। तो अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है जो कि झारखंड स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता के मुख्य परीक्षा 2012 में पूछा जा चुका है, ठीक है। मैंने यहाँ पे पूछे गए प्रश्नों को भी ऐड किया है जो कि अब के लेटेस्ट सिलेबस में है। वैसे पूछे गए प्रश्नों में से कई ऐसे प्रश्न हैं जो कि लेटेस्ट सिलेबस में से हटा दिया गया है, उसे मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने उन्हीं पूछे गए प्रश्नों को ऐड किया है जो कि हमारे सिलेबस में, वर्तमान सिलेबस में मौजूद है, ठीक है। तो प्रश्न क्या है कि OSI reference model में कितने नेटवर्क्स लेयर हैं? ऑप्शन 4 दिए गए हैं, 7, 5, 6, 3, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग OSI model क्या होता है उसे पहले थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं। ये काफ़ी लंबा टॉपिक है और मैंने आपको मास्टर वीडियो में बता रखा है, तो थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं। जैसे कि OSI model किसी नेटवर्क में दो उपयोगकर्ताओं यानी कि दो यूजर्स के बीच कम्युनिकेशन के लिए एक रेफरेंस मॉडल है। इस मॉडल में 7 लेयर्स होते हैं जो एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं और OSI model की प्रत्येक लेयर एक दूसरे पर निर्भर नहीं रहती है, ठीक है। लेकिन डेटा का ट्रांसमिशन एक लेयर से दूसरे लेयर में होता है, ठीक है। तो OSI reference model में कितने नेटवर्क्स लेयर होते हैं? तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए 7। कौन कौन से? तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, layer 1 physical, layer 2 data link, layer 3 network, layer 4 transport, layer 5 sessions and layer 6 presentation और लेयर 7 एप्लीकेशन, ठीक है। तो ये 7 OSI reference model हैं हमारे, ठीक है। तो OSI reference model में कितने नेटवर्क्स लेयर हैं? तो 7, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है UPS की फुल फॉर्म क्या है? UPS की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन 4 दिए गए हैं, uninterruptible power supply, union pre service, unnecessary power supply, none of this. तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? Option A uninterruptible power supply. जैसे कि इमेज में आप देख पा रहे होंगे UPS को, ठीक है। UPS desktop computer में लाइन जाने के बाद भी कुछ समय तक करंट पास करता है, ताकि आप डेस्कटॉप में जो भी प्रोग्राम कर रहे हो, जो भी वर्क कर रहे हो, उसको आप आसानी से सेव कर पाएँ, फाइल क्रैश ना हो हमारा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? ऑप्शन 4 दिए गए हैं, basic, Fortran language, COBOL language या पास्कल लैंग्वेज। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, फोर्टन लैंग्वेज वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है। जैसे कि कोबल लैंग्वेज को बिजनेस यानी कि व्यावसायिक अनुप्रयोग के लिए ज़्यादातर इसका यूज किया जाता है। वहीं फोर्ट्रान लैंग्वेज इंजीनियरिंग और वैज्ञानिक अनुप्रयोग के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, वहीं पास्कल लैंग्वेज सामान्य उपयोग और एक शिक्षण उपकरण के रूप में इसका यूज किया जाता है। वहीं सी और C++ language सामान्य परियोजना के लिए ज़्यादातर इस लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है और यह वर्तमान में सबसे लोकप्रिय लैंग्वेज है। ठीक है, वहीं प्रोलोग लैंग्वेज जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए विशेषकर इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है। और वहीं जावा जो है यह वेब सामग्री यानी कि वेब डिज़ाइन के लिए और गेमिंग डेवलपमेंट के लिए विशेषकर इस लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो प्रश्न क्या पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है। ऑप्शन चार दिए गए थे, बेसिक, फोर्ट्रान, कोबोल और पास्कल। तो उत्तर हो गया हमारा फोर्ट्रान लैंग्वेज। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है जो कि झारखंड स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता मुख्य परीक्षा 2012 में पूछा जा चुका है। प्रश्न क्या है कि संग्रहित प्रोग्राम यानी कि स्टोरेज प्रोग्राम वाले प्रथम कंप्यूटर की संरचना किसके द्वारा की गई थी। ऐसा कंप्यूटर जिसमें हम लोग प्रोग्राम को स्टोर कर सकते हैं, वह कंप्यूटर सबसे पहले किसने संरचना की थी, किसके द्वारा निर्मित किया गया था। ऑप्शन चार दिए गए हैं, Preston, Steve Smith, von Neumann and J Mauchly. ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, वॉन न्यूमैन। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे संग्रहित प्रोग्राम यानी कि स्टोरेज प्रोग्राम करने वाले प्रथम कंप्यूटर को, जिसका नाम था इडसैक। ठीक है, वहीं इडसैक का फुल फॉर्म क्या होता है तो electronic delay storage automatic calculator. यह कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो इसे आप जरूर याद रखें। तो इडसैक कंप्यूटर हमारा किसने निर्मित किया था, तो वॉन न्यूमैन ने। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है। ऑप्शन चार दिए गए, बाइट, बीट, केबी, एमबी। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, बीट। ठीक है, जैसे कि आप चार्ट में देख पा रहे होंगे कि 8 बीट्स बराबर 1 बाइट होता है, जिसे डिनोट करते हैं बी से। ठीक है, वहीं 1024 बाइट्स बराबर 1 किलो बाइट्स होता है, जिसे डिनोट करते हैं हम लोग केबी से। ठीक है, वहीं देखिए 1024 केबी बराबर 1 मेगाबाइट होता है। ठीक है, जिसे डिनोट करते हैं हम लोग एमबी से। ठीक है, वहीं 1024 मेगाबाइट बराबर 1 गीगाबाइट होता है, जिसे हम लोग जीबी कहते हैं। ठीक है, उसी तरह 1024 जीबी बराबर 1 टेराबाइट होता है। ठीक है, 1 टेराबाइट होता है, जिसे हम लोग डिनोट करते हैं टीबी से। तो ये चार्ट को आप जरूर माइंड में रखें, यहाँ से एक ना एक प्रश्न पूछे जरूर जाएंगे। ठीक है, तो अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कार्यों के आधार पर कंप्यूटर का प्रकार नहीं है। यहाँ पे पूछा गया है कि कौन कार्यों के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार नहीं है। ठीक है, तो एनालॉग क्या है हमारा, एक कंप्यूटर के प्रकार है।
डिजिटल भी हमारा एक क्या है, कंप्यूटर के प्रकार हैं, और हाइब्रिड भी क्या है हमारा एक कंप्यूटर के प्रकार है। तो यहाँ पे विषम क्या है, रिमोट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, क्योंकि पूछा गया है कि कार्यों के आधार पर कंप्यूटर का प्रकार नहीं है। ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, यह हमारा एग्जाम्पल है एनालॉग कंप्यूटर का, वहीं यह एक क्या है हमारा डिजिटल कंप्यूटर का एग्जाम्पल, और फर्स्ट डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था हमारा, तो इनिएक। ठीक है, वहीं हाइब्रिड कंप्यूटर के एक एग्जाम्पल की बात करें तो ECG machine. ठीक है, यह ECG machine आप लोगों ने हॉस्पिटल में ज़रूर देखा होगा। यह ECG machine क्या करता है, तो यह धड़कन को मापता है, यानी कि हार्ट बीट को इसके द्वारा मापा जाता है ECG machine के द्वारा। ठीक है, तो ECG machine एक हाइब्रिड कंप्यूटर के प्रकार है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है 1 KB में कितने बाइट्स होते हैं। ऑप्शन 4 दिए गए हैं, 1025 बाइट, 1026 बाइट, 1024 बाइट या 1090 बाइट। और यह प्रश्न JSSC के एग्जाम में पूछा गया है, मुझे याद नहीं आ रहा है कि किस ईयर में पूछा गया है। ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको अभी एक चार्ट के द्वारा समझाया था कि 1024 बाइट बराबर होता है 1 KB, यानी कि किलोबाइट के बराबर होता है। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी 1024 बाइट। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट डिवाइस है, और ऑप्शंस दिए गए हैं सर्वर या क्या है हमारा एक इनपुट डिवाइस नहीं है, वहीं प्रिंटर भी हमारा इनपुट डिवाइस नहीं है, और वहीं मॉनिटर भी हमारा एक इनपुट डिवाइस नहीं है। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी कीबोर्ड। ठीक है, कीबोर्ड क्या है हमारा, एक इनपुट डिवाइस है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है, यानी कि इनमें से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण है। ऑप्शंस दिए गए हैं, option A Windows and Android, option B MS Word, option C Play Store और ऑप्शन डी फोटोशॉप। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि विंडोज़ क्या है हमारा कंप्यूटर का एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, और एंड्रॉयड भी क्या है हमारा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, और इस ऑपरेटिंग सिस्टम का अधिकतर यूज़ मोबाइल में किया जाता है। आप लोग भली भांति इससे परिचित होंगे। ठीक है, वैसे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल एक मोबाइल सेट में भी किया गया था। ठीक है, तो यह क्या है हमारा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A Windows and Android. ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है क्लाउड कंप्यूटिंग का उदाहरण इनमें से कौन सा है। ऑप्शंस 4 दिए गए हैं, Google Drive, Photoshop, MS Word, Play Store. तो क्लाउड कंप्यूटिंग का एक उदाहरण है हमारा गूगल ड्राइव, ऑप्शन हो जाएगा ए। ठीक है, थोड़ा सा हम लोग क्लाउड कंप्यूटिंग को समझते हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके द्वारा इंटरनेट की सहायता से डेटा या सूचना को संग्रहित कर सकते हैं, प्रबंधित और पुनः प्राप्ति भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल से हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। यह हमारा क्या है, क्लाउड कंप्यूटिंग है। और हम लोग इस क्लाउड कंप्यूटिंग में डेस्कटॉप से, लैपटॉप से या फ़ोन से या टैबलेट से डेटा को क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं और फिर उसे एक्सेस भी कर सकते हैं। और यह सब करने के लिए हमें इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, इसी के द्वारा हम लोग ऑनलाइन डाटा स्टोर कर सकते हैं और स्टोर डाटा को एक्सेस भी कर सकते हैं। ठीक है, क्लाउड स्टोरेज का कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि पहला हम लोग अभी देखें गूगल ड्राइव, उसी तरह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि FB, Insta या यूट्यूब, ये सब क्या है, क्लाउड स्टोरेज के एक एग्जाम्पल है। ठीक है, जैसे कि FB को हम लोग लेते हैं। FB application में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले FB चलाने के लिए हमें इंटरनेट की आवश्यकता पड़ती है, इंटरनेट की आवश्यकता पड़ती है। इंटरनेट मिलते ही हम लोग FB application को ओपन करते हैं और FB में अपना इमेज को स्टोर करते हैं या पोस्ट करते हैं। फिर हम लोग इंटरनेट यानी कि ऑनलाइन आके उस स्टोर किए हुए इमेज को भी एक्सेस कर सकते हैं अपने फ़ोन ड्राइव में। ठीक है, तो FB क्या हो गया हमारा, एक क्लाउड स्टोरेज, ठीक है, एक प्रकार का। तो क्लाउड कंप्यूटिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके द्वारा इंटरनेट की सहायता से डेटा या सूचना को संग्रहित, प्रबंधित और पुनः प्राप्ति किया जा सकता है। इसके लिए बस हमें इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी और जो भी हमारा डिवाइस हो, जैसे कि स्मार्टफोन हो, लैपटॉप हो या टैबलेट हो या डेस्कटॉप हो। ठीक है, तो ये थे क्लाउड कंप्यूटिंग से रिलेटेड थोड़ा बहुत जानकारी। इसके कई प्रकार भी हैं, जैसे कि पब्लिक, प्राइवेट, हाइब्रिड और कम्युनिटी क्लाउड। ठीक है, वैसे अगर मैं इन सबको एक एक करके डिस्क्राइब किया तो काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा, तो हम लोगों ने बस थोड़ा बहुत ओवरव्यू कर लिया कि क्लाउड कंप्यूटिंग आखिरकार होता क्या है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, मशीन लैंग्वेज किस फॉर्मेट में होती है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, option A ABC, option B symbolic, option C 01 या ऑप्शन डी कैपिटल ABC। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी 01। ठीक है, मशीन लैंग्वेज किस फॉर्मेट में होती है तो 01। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर किस भाषा को सीधे समझ लेता है? High level language, C++ language या मशीन लैंग्वेज या पाइथन। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी मशीन लैंग्वेज। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, GUI का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, general unit interval, graphics user interface, general unit of India, none of these, या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option B, graphical user interface. ठीक है, जैसे कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस क्या होता है, तो कंप्यूटर पर किसी भी कार्य को करने के लिए उपलब्ध चित्रमय माध्यम को ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहते हैं। ठीक है, such as Windows icon and menus, ये सब क्या है, एग्जाम्पल है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, input, output and memory, storage, processing and output, input, processing and output, या इनमें से कोई नहीं। तो कंप्यूटर में क्या होता है, पहले इनपुट होता है, फिर उस इनपुट का प्रोसेसिंग होता है, और फिर हमें रिजल्ट के तौर पे आउटपुट मिलता है। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, option C, input, processing then result output. ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, MS word किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? Application software, utility software, operating system या सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो MS word क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के प्रकार है, ऑप्शन ए। ठीक है, वही अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर प्रयोग करते थे। ऑप्शन चार दिए गए हैं, vacuum tube, transistor, silicon chip and magnetic core. तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग होते थे वैक्यूम ट्यूब, ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे वैक्यूम ट्यूब को। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, रैम और रोम कंप्यूटर की किस प्रकार की मेमोरी है? ऑप्शंस दिए गए हैं, secondary memory, primary memory, computer memory या एक्सटर्नल मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी हमारे कौन कौन से हैं, तो रैम है, फिर रोम है, ये सब क्या है हमारे प्राइमरी मेमोरी। वहीं सेकेंडरी मेमोरी की बात करें तो hard disk, floppy disk, pen drive या DVD, ये सब एग्जाम्पल है सेकेंडरी मेमोरी के। तो उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा कि रैम और रोम कंप्यूटर के किस प्रकार की मेमोरी है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, प्राइमरी मेमोरी के प्रकार है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, MS Word, Linux, MS PowerPoint या इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग सभी जानते हैं कि लाइनक्स क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो भी ओपन सोर्स। ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। जैसे कि लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कंप्यूटर और यूजर्स के बीच इंटरफेस की तरह कार्य करता है। ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम कहने का मतलब है कि कोई भी इसे आसानी से फ्री में अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकता है और अपने अनुसार इसे मॉडिफाई भी कर सकता है। ठीक है, अपने यूज के अनुसार इसे मॉडिफाई भी कर सकता है, इसीलिए इस ऑपरेटिंग सिस्टम को ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, तो लाइनक्स क्या है, यह एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में फाइल को कॉपी करने की शॉर्टकट की क्या है? ऑप्शंस है कंट्रोल के साथ B press करने से, कंट्रोल के साथ C press करने से, या कंट्रोल के साथ B press करने से, या कंट्रोल के साथ X press करने से।
तो कंप्यूटर में फाइल को कॉपी करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कंट्रोल के साथ C को प्रेस करते हैं। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो जॉन मॉकली के द्वारा, जैकवार्ड के द्वारा या चार्ल्स बेबेज के द्वारा या ब्लेज पास्कल के द्वारा। तो किसके द्वारा किया गया था? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, चार्ल्स बेबेज के द्वारा किया गया था। चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसके दो रीजन है। पहला, डिफरेंस इंजन इन्होंने 1822 ईस्वी में तैयार किया था और इन्होंने ही अल्फाबेटिकल इंजन 1837 में बनाया था, निर्माण किया था। ठीक है, इसके एवज में चार्ल्स बेबेज को क्या कहा जाता है? तो फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर को शटडाउन करने की शॉर्टकट्स की क्या है? कंट्रोल के साथ डी प्रेस करने से या अल्ट के साथ फंक्शंस की F4 press करने से या अल्ट के साथ फंक्शंस की F3 press करने से या अल्ट के साथ फंक्शंस की F8 press करने से। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन बी, अल्ट के साथ F4 press करते हैं तो आपका कंप्यूटर शटडाउन करने का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, 5 दिसंबर, 14 दिसंबर या 22 दिसंबर या 2 दिसंबर। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, 2 दिसंबर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया? ऑप्शन चार दिए गए हैं, चार्ल्स बेबेज ने, CV Raman ने, रॉबर्ट नायक ने या JS Kilby ने। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन डी, JS Kilby ने। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे JS Kilby को। JS Kilby के साथ एक और साइंटिस्ट थे जिसका नाम था रॉबर्ट नॉयस। ठीक है, इन दोनों वैज्ञानिकों ने मिलकर इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किया था। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में फाइल को कट करने की शॉर्टकट्स की क्या है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, कंट्रोल C, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं? तो फाइल को कॉपी कर सकते हैं। कंट्रोल B, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं? तो किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड में लिख सकते हैं। कंट्रोल X, इससे हम लोग क्या कर सकते हैं? तो किसी भी फाइल या टेक्स्ट को हम लोग कट कर सकते हैं। कंट्रोल V से हम लोग क्या कर सकते हैं? तो कॉपी किया हुआ फाइल या कट किया हुआ फाइल को हम लोग पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी, कंट्रोल के साथ एक्स प्रेस करने से हम लोग फाइल को कट कर सकते हैं। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? गूगल हमारा क्या है? एक सर्च इंजन है। याहू हमारा क्या है? एक सर्च इंजन है। और बाइडू हमारा क्या है? एक सर्च इंजन है। यह कहाँ का सर्च इंजन है? तो यह चीन का सर्च इंजन है। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? Option D, Wolfram Alpha. तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में किसी फाइल को प्रिंट करने के लिए शॉर्टकट्स की क्या है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, कंट्रोल के साथ N, control के साथ P या कंट्रोल के साथ I या अल्ट के साथ C। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन B। Control के साथ P press करने से हम लोग किसी भी फाइल को प्रिंट कर सकते हैं। ठीक है, किसी डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए किस शॉर्टकट्स की का उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शंस दिए गए हैं कंट्रोल के साथ A, control के साथ S या कंट्रोल के साथ F या कंट्रोल के साथ R। तो हम लोग फाइल को या किसी भी डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए शॉर्टकट्स की का यूज करते हैं कंट्रोल के साथ S press करने से। ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है GIF का पूर्ण रूप क्या है? तो ऑप्शंस चार दिए गए हैं, graphic information format, graphic interchange file, graphic interchange format, graphic information file. तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? Option C, graphic interchange format. GIF क्या है हमारा? एक एनिमेटेड किया हुआ इमेज है, कुछ सेकेंड के लिए एनिमेटेड किया हुआ इमेज है, जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे। यह सब हमारा क्या है? एक GIF के एग्जाम्पल है। ठीक है, या इसे हम लोग कह सकते हैं GIF pick या इमेज। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, पूरे डॉक्यूमेंट या टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट्स की का उपयोग किया जाता है? कंट्रोल के साथ P या कंट्रोल के साथ V या कंट्रोल के साथ B या कंट्रोल के साथ A। तो सेलेक्ट ऑल करने के लिए हमें कंट्रोल के साथ A को प्रेस करना होगा। ठीक है, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। वहीं अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? तो माउस क्या है हमारा? एक इनपुट इकाई है। कीबोर्ड क्या है हमारा? एक इनपुट इकाई है। स्कैनर भी क्या है हमारा? एक इनपुट इकाई है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ये सभी। ठीक है, ऑप्शन डी। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक एकल इमारत में किस प्रकार के नेटवर्क उपयुक्त होती है या होती होगी? ठीक है, ऑप्शंस दिए गए हैं, वैन मैन नेटवर्क या मैन नेटवर्क या लैन नेटवर्क या वैन नेटवर्क। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? Option C, LAN network, local area network. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको कंप्यूटर के मास्टर वीडियो में टाइप्स ऑफ नेटवर्क के बारे में बता रखा कि कितने प्रकार के नेटवर्क होते हैं, लैन, पैन, मैन, वैन। तो इन सब को यदि आप लोगों को डिटेल के साथ जानना है तो प्लीज़ कंप्यूटर के मास्टर वीडियो को जरूर देखें। ठीक है, वहाँ पे मैंने काफ़ी डिटेल से इन सब के बारे में बता रखा है। ठीक है, यहाँ पे बस मैं इन सब का फुल फॉर्म बता देता हूँ। जैसे कि लैन का फुल फॉर्म क्या है तो लोकल एरिया नेटवर्क, और वैन का फुल फॉर्म क्या है तो वाइल्ड एरिया नेटवर्क। वहीं पैन का फुल फॉर्म क्या है तो पर्सनल एरिया नेटवर्क, और मैन का फुल फॉर्म क्या है तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ठीक है, ये सब फुल फॉर्म एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ इसे जरूर याद रखें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, CPU और मेमोरी कहाँ स्थित है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, मदरबोर्ड में, यूपीएस में, कंप्यूटर मेमोरी में या हार्ड डिस्क में। तो CPU और मेमोरी हमारे मदरबोर्ड में स्थित होते हैं। उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में अधिकांश प्रोसेसिंग किस में होती है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, मदरबोर्ड में, मेमोरी में, CPU में या रैम में। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी, सीपीयू में। ठीक है, प्रोसेसिंग का अधिकांश भाग कहाँ पे होता है? तो सीपीयू में, जिसका फुल फॉर्म क्या है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, पंच कार्ड का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शंस हैं हरमन होलेरिथ ने, हावर्ड आइकन ने, जॉन मौकली ने या जेकवार्ड लूम ने। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, हरमन होलेरिथ ने। ठीक है, तो थोड़ा सा हम लोग पंच कार्ड के बारे में जानते हैं। जैसे कि पंच कार्ड का आविष्कार किसने किया? तो हरमन होलेरिथ ने। ठीक है, पंच कार्ड होता क्या है? तो पंच कार्ड एक प्रकार का सख्त व कठोर कागज कार्ड होता है जिसका प्रयोग किसी स्टेटमेंट एंड डाटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इन पंच कार्ड में डिजिटल डाटा को स्टोर किया जाता है। इन पंच कार्ड में डिजिटल डाटा स्टोर करने के लिए पंच कार्ड में कुछ छोटे छोटे छेदाओं यानी कि छिद्र का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जैसे कि आप एग्जाम्पल ऑफ पंच कार्ड देख पा रहे होंगे, यह हमारा क्या है? पंच कार्ड। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सॉफ्टवेयर, माइक्रोचिप या सिर्फ चिप या सभी कथन सत्य हैं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, माइक्रोचिप। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम कहलाता है। मेमोरी, डाटा, आउटपुट या इनपुट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, आउटपुट। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, एनालॉग कंप्यूटर है ताप मापने की यंत्र, दाब मापने की यंत्र, भौतिक मात्राओं को मापा जाता है इसके द्वारा या इनमें से सभी। तो उत्तर हो जाएगा हमारा इनमें से सभी। ठीक है, जैसे कि वह कंप्यूटर जिसके द्वारा भौतिक मात्राओं को मापा जाता है उसे एनालॉग कंप्यूटर कहते हैं। भौतिक मात्राएं जैसे कि तापमान, दाब, गति, लंबाई और चौड़ाई आदि होती है। ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यह हमारा एक एनालॉग कंप्यूटर का टाइप है, प्रकार है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, प्रोसेसर यानी कि सीपीयू को, रैम को, रोम को या हार्ड डिस्क को। तो किसे कहा जाता है मस्तिष्क? तो सीपीयू को, प्रोसेसर को। ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए। ठीक है, तो जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे हमारे सीपीयू को, जिसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसे भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है जो कि झारखंड स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता प्रारंभिक परीक्षा 2015 में पूछा जा चुका है। प्रश्न क्या था कि विंडोज़ 8 कौन सी कंपनी का उत्पाद है, यानी कि किस कंपनी ने विंडोज़ 8 को बनाया था। ऑप्शंस हैं एप्पल, इंटेल, माइक्रोसॉफ्ट या गूगल। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी, माइक्रोसॉफ्ट। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? ऑप्शन चार दिए गए हैं, प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी या तृतीय पीढ़ी या फोर्थ पीढ़ी, यानी कि फोर्थ जनरेशन। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी, तृतीय पीढ़ी यानी कि थर्ड जनरेशन। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, आर्यभट्ट, सिद्धार्थ, अशोक या बुद्ध। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी सिद्धार्थ। ठीक है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? तो सिद्धार्थ। उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? माइक्रो कंप्यूटर है, मिनी कंप्यूटर है, मेनफ्रेम कंप्यूटर है या सुपर कंप्यूटर है? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, भारत में निर्मित परम कंप्यूटर एक सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। वहीं परम 8000 इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर है, इस पॉइंट को आप जरूर याद रखें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कीबोर्ड में फंक्शंस की की संख्या कितनी होती है? ऑप्शंस हैं 16, 12 या 19 या 14। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी 12। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे कीबोर्ड में जो फंक्शंस की की संख्या है वो कितनी है? तो 12 है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है। ऑप्शंस हैं jet printer, laser printer, thermal printer या डॉट प्रिंटर। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन बी लेजर प्रिंटर। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, एलसीडी का पूरा नाम क्या है? यानी कि एलसीडी का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शंस दिए गए हैं liquid crystal display, lead crystal device, liquid central display या लाइट सेंट्रल डिस्प्ले। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A liquid crystal display. ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे एलसीडी, सीआरटी और एलईडी। यह क्या है? यह एक मॉनिटर के प्रकार है। वहीं एलसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। सीआरटी का फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ट्यूब और एलईडी का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड। ठीक है, इन सारे फुल फॉर्म को आप जरूर याद रखें क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कंट्रोल, शिफ्ट और अल्ट को कौन सी कुंजी कहते हैं? फंक्शंस की, मॉडिफायर की, अल्फा न्यूमेरिक की या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी मॉडिफायर की। ठीक है, जैसे कि आप कीबोर्ड में देख पा रहे होंगे अल्ट, शिफ्ट, कंट्रोल की, इन सारे की को क्या बोला जाता है? तो मॉडिफायर की बोला जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, OCR का पूर्ण रूप क्या है? Optical CPU recognition, optical character recognition, optical character rendering या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? Option B optical character recognition. तो जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे हमारे OCR device को। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, विलियम इंग्लिश ने, डगलस एंजलबर्ड ने, रॉबर्ट जवाकी ने या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी डगलस एंजलबर्ड ने। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे हमारे डगलस एंजलबर्ड को। ठीक है, इन्होंने ही हमारा कंप्यूटर का पहला माउस बनाया था जो कि इस प्रकार देखने को रहता था। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोर होता है, किसमें? सीपीयू में, रैम में, रोम में या सीडी रोम में। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, रैम में अस्थायी रूप से। जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से रैम में स्टोर रहता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? ऑप्शन चार दिए गए हैं। माउस, माउस क्या है हमारा? एक इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड क्या है हमारा? एक इनपुट डिवाइस है। लाइट पेन क्या है हमारा? एक इनपुट डिवाइस है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, VDU। ठीक है, जिसका फुल फॉर्म होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। यह क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में रैम कहाँ स्थित होती है? कंप्यूटर में रैम कहाँ स्थित होती है? मदरबोर्ड में, इंटरनल ड्राइव में, एक्सपेंशन बोर्ड में या नॉन ऑफ this. तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, मदरबोर्ड में। ठीक है, जैसे कि आप मदरबोर्ड को इमेज में देख पा रहे हैं। ठीक है, यह हमारा कंप्यूटर का मदरबोर्ड है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, हार्डवेयर को चलाने के लिए आवश्यक सॉफ्टवेयर को कहा जाता है? Device drive, joystick, task manager या प्रोग्राम मैनेजर। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, डिवाइस ड्राइव। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है? MS Word, Excel, Android and iOS या टेली। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है हमारा? Option C, Android and iOS। ठीक है, यह क्या है हमारा? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। ठीक है, तो चलिए हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनिएक डिजाइन किया था? ऑप्शन चार दिए गए हैं, Von Neumann, Joseph M Jacquard and J Presper Eckert and John Mauchly या नॉन ऑफ this. तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? Option C, J Presper Eckert and John Mauchly. ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे J Presper Eckert and John Mauchly को। ठीक है, इन्होंने ही फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनिएक का आविष्कार किया था। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में प्रेजेंटेशन डॉक्यूमेंट बनाने के लिए किस एप्लीकेशन का उपयोग किया जाता है? ऑप्शंस चार हैं, MS Word, MS PowerPoint, MS Excel या पेंट। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? Option B, MS PowerPoint. ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर का भौतिक उपकरण है? ऑप्शंस चार हैं, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, पैकेज या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन ए, हार्डवेयर। ठीक है, और यह प्रश्न जेएसएससी के एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, स्लाइड्स को अधिकतम कितने परसेंट तक जूम किया जा सकता है? जैसे कि पावर पॉइंट में जो स्लाइड होता है उसे हम लोग कितने परसेंट तक जूम कर सकते हैं। ठीक है, ऑप्शंस चार दिए गए हैं, 50%, 100% या 400% या सभी। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी 400%। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब इमेज एक्सटेंशन है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, .pptx, .jpeg, .dos या .doc। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी .jpeg। ठीक है, वहीं हम लोग JPEG का फुल फॉर्म को जान लेते हैं क्योंकि यह एग्जाम में पूछे जाने जैसा प्रश्न है। इसका फुल फॉर्म होता है जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। वहीं GIF जो कि एक लूप फॉर्मेट में इमेज होता है, लूप फॉर्मेट में इमेज होता है जिस इमेज में कुछ सेकेंड के लिए एनिमेशन होता है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको पिछले प्रश्न में दिखाया था। ठीक है, तो GIF का फुल फॉर्म क्या होता है? ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। ठीक है, तो यह दोनों का फुल फॉर्म आप जरूर याद रखें। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अस्थायी मेमोरी है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, हार्ड डिस्क, रैम, रोम या सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी रैम। ठीक है, रैम हमारा क्या है? अस्थायी मेमोरी है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट किस प्रोग्राम का एक हिस्सा है? MS office का, लीप ऑफिस का, क्लोज्ड ऑफिस का या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर है हमारा ऑप्शन ए MS office का। ठीक है, MS office क्या है हमारा? एक ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन है। इसमें power point, MS Excel, MS Word ऐसे एप्लीकेशन इसमें मौजूद होते हैं। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट की डिफॉल्ट फाइल का नाम क्या होता है? जैसे कि पावर पॉइंट में यदि आप कोई भी प्रेजेंटेशन बना रहे हो और उस प्रेजेंटेशन का आपने कोई भी नामांकन नहीं किया हो, यानी कि उस प्रेजेंटेशन का आपने कोई भी नाम नहीं रखा हो, तो डिफॉल्ट नाम क्या मौजूद रहेगा वहां पे? प्रेजेंटेशन 1 या एक्सेल या पेंट या डॉक्यूमेंट्स। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए प्रेजेंटेशन 1। ठीक है, पावर पॉइंट में यदि आपने अपने फाइल का नाम कुछ भी नहीं रखा हो तो वहां पे डिफॉल्ट नेम क्या आएगा? तो प्रेजेंटेशन 1। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया जाता था? पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। ठीक है, वैक्यूम ट्यूब का उपयोग हम लोग पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में करते थे। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं वैक्यूम ट्यूब को। वहीं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? कीबोर्ड, माइक्रोफोन, प्रिंटर या बारकोड? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी प्रिंटर। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, DVD का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, digital vector disc, digital versatile disc, digital volume disc या डिजिटल विजुअल डिस्क। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option B digital versatile disc. जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे DVD player को। D4 क्या होता है तो डिजिटल, V4 क्या हो जाता है तो वर्सटाइल, और D4 क्या हो जाता है डिस्क। यानी कि DVD का फुल फॉर्म क्या है तो डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, MS Excel worksheet में प्रथम सेल को डैश के रूप में लेबल किया जाता है। ऑप्शन ए है A4 या ऑप्शन बी A3 या ऑप्शन सी A1 या ऑप्शन डी A0। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी A1। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट 1997 में बनी फाइल का एक्सटेंशन निम्न में से क्या है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, .pnt, .ppt, .pptxm या .pntt। तो मैंने आपको बता रखा था कि 2003 या 2003 के पहले का पावर पॉइंट का एक्सटेंशन क्या होगा, तो .ppt यानी कि ऑप्शन बी। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में प्रयुक्त IC chip बनते हैं क्रोमियम से, आयरन ऑक्साइड से, सिल्वर से या सिलिकॉन से। तो उत्तर हो जाएगा हमारा IC chip silicon से बनते हैं। ठीक है, इस IC chip बनाने के लिए सिलिकॉन यूज किया जाता है। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? ऑप्शन चार दिए गए हैं, गणना करने वाला, संगणक या हिसाब लगाने वाला या परिगणक। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी संगणक। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? Floppy disk, hard disk, CD या रैम। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी रैम। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, ईमेल भेजते समय किस लाइन में संदेश की विषय वस्तु के बारे में बताया जाता है? ऑप्शन ए है CC या ऑप्शन बी टू या ऑप्शन सी सब्जेक्ट या ऑप्शन डी कंटेंट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी सब्जेक्ट्स में। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में IBM का पूरा नाम है international business machine, international brain machine, Indian brain machine या इंडियन बिजनेस मशीन। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A international business machine. ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, डॉस का पूरा नाम क्या है? Disk operating system, disk off system, device operating system या डोर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A disk operating system. ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, MS Excel 2003 का फाइल एक्सटेंशन क्या है?
XLSX, .xls या .wk1 या .dox। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी .xls। ठीक है, मैंने आपको बता रखा था कि MS Excel 2003 के पहले का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है, तो .xls। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है आउटपुट, डाटा, इनपुट, मेमोरी। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए आउटपुट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, प्रथम गणना यंत्र का क्या नाम था? घड़ी, डिफरेंस इंजन, एबेकस या कैलकुलेटर। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी एबेकस। ठीक है, यह एबेकस गणना यंत्र कहाँ पे बना था? तो बेबीलोन में। ठीक है, इसका आविष्कार बेबीलोन में किया गया था, जैसे कि आप देख सकते हैं प्रथम गणना यंत्र को। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? जोसेफ मेरी जेक्वार्ड ने, जॉन मॉकली ने, ब्लेज पास्कल ने या हावर्ड आइकन ने? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी ब्लेज पास्कल ने। ठीक है, 17वीं शताब्दी में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने एक यांत्रिक अंकीय गणना यंत्र यानी कि मैकेनिकल कैलकुलेटर सन 1665 में विकसित किया। इस मशीन को एडिंग मशीन कहते थे क्योंकि यह केवल जोड़ या घटाव कर सकती थी। यह मशीन घड़ी और ओडोमीटर के सिद्धांत पर कार्य करती थी। ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी ब्लेज पास्कल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ओरेकल, लाइनक्स, MS-DOS या MS Windows. तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए ओरेकल। ठीक है, ऑप्शन ए। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट में बनाई गई फाइल को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए सीट या ऑप्शन बी वर्कबुक या ऑप्शन सी प्रेजेंटेशन या उपरोक्त में से सभी। तो उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन सी प्रेजेंटेशन। ठीक है, पावर पॉइंट में बनाई गई फाइल को हम लोग प्रेजेंटेशन कहते हैं। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, जहां एक पंक्ति, रो और स्तंभ यानी कि कॉलम मिलते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? एक सेल, एक बॉक्स, एक ब्लॉक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मैंने आपको कंप्यूटर के मास्टर वीडियो में पूरे प्रैक्टिकल के साथ बता रखा था कि जहां पर एक पंक्ति यानी कि रो और कॉलम मिलते हैं कहलाते हैं एक सेल। ठीक है, उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कीबोर्ड में कितने एरोज कीज होते हैं? कीबोर्ड में कितने एरोज कीज होते हैं? Option A 4, option B 3, option C 1 या ऑप्शन डी 2। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए 4। ठीक है, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे कीबोर्ड को, कीबोर्ड में इस की को क्या कहा जाता है? तो एरोस की कहा जाता है। कितना है? 1 2 3 4। ठीक है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए 4।
तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, नॉर्टन, कैस्परस्की, अवस्त या सभी। तो उत्तर हो जाएंगे इसके ऑप्शन डी सभी। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, HTML एक भाषा है जिसका उपयोग डैश डैश बनाने के लिए किया जाता है। HTML एक भाषा है जिसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो ऑप्शन चार दिए गए हैं, protocol, option B operating system या ऑप्शन सी वेब पेज या ऑप्शन डी नेटवर्क। तो उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का option C web page. HTML एक लैंग्वेज है जिसके द्वारा हम लोग वेब पेज को डिजाइन करते हैं। ठीक है, उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी वेब पेज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, एक प्रेजेंटेशन में किस प्रकार की फाइल को हम लोग ऐड कर सकते हैं या ऐड किया जा सकता है? Audio file, text file, video file या उपरोक्त में से सभी। तो हम लोग एक प्रेजेंटेशन में ऑडियो, टेक्स्ट, वीडियो सभी प्रकार के फाइल्स को ऐड कर सकते हैं। उत्तर होगा हमारा ऑप्शन डी। ठीक है, उपरोक्त में से सभी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, यूपीएस की फुल फॉर्म क्या है? यूपीएस की फुल फॉर्म क्या है? Option A uninterruptible power supply, union pre service, unnecessary power supply या नन ऑफ this. तो उत्तर हो जाएगा इसका option A uninterruptible power supply, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे यूपीएस को। ठीक है, यह यूपीएस डेस्कटॉप में लाइन जाने के बाद भी कुछ समय तक करंट पास करता रहता है ताकि हम फाइलों को सेव कर सके, फाइल हमारा क्रैश ना हो। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, option A processor chip, option B printer, option C mouse या ऑप्शन डी जावा। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी जावा। ठीक है, जावा क्या है? यह एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर की मेन मेमोरी का भाग कौन सा है? सीपीयू, रैम, रोम या रैम और रोम दोनों। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी रैम और रोम दोनों। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, जब प्रोसेसर सीपीयू का प्रयोग करता है तब डाटा और प्रोग्राम कहाँ रखे जाते हैं? ऑप्शंस हैं मेन मेमोरी में, डिस्क मेमोरी में, सेकेंडरी मेमोरी में या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए मेन मेमोरी में। वहीं अगला प्रश्न है, आईसी चिप का उपयोग कंप्यूटर की किस पीढ़ी में शुरू किया गया? ऑप्शंस हैं पहली पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी या पांचवी पीढ़ी। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी तीसरी पीढ़ी में। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, भारत में इंटरनेट की सुविधा कब से प्रारंभ हुई थी? ऑप्शन है 1992, 1993, 1994 या 1995। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन डी 1995। वहीं अगला प्रश्न है, ईमेल का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन है electric mail, electronic mail, English mail या इसेंशियल मेल। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉनिक मेल।
वहीं अगला प्रश्न है, ईमेल लिखना किसके समान है? फ़ोन पर बात करने के समान है, पत्र लिखने के समान है, पैकेज भेजने के समान है या तस्वीर बनाने के समान है? उत्तर होगा हमारा ऑप्शन बी, पत्र लिखने के समान है। ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, MS office 2000 को किस कंपनी ने बनाया? ऑप्शंस हैं कोरल, लोटस, माइक्रोसॉफ्ट या नोवेल। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने MS office 2000 को बनाया। ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, विंडोज़ 98 का विकास कब हुआ? ऑप्शंस हैं 2000 में, 2003 में या 1998 में या 1999 में। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी, 1998 में। ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, कीबोर्ड को हिंदी में क्या कहा जाता है? ऑप्शंस हैं सूचना देने वाला, कुंजी पटल, कीबोर्ड या सभी। तो उत्तर होगा हमारा बी, कुंजी पटल। वहीं अगला प्रश्न है, नई स्लाइड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट्स की क्या हैं? ऑप्शंस हैं कंट्रोल के साथ एन प्रेस करने से, कंट्रोल के साथ एस प्रेस करने से या कंट्रोल के साथ एम प्रेस करने से या कंट्रोल के साथ शिफ्ट प्लस एन प्रेस करने से। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए, कंट्रोल के साथ एन प्रेस करने से। यह प्रश्न झारखंड स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता मुख्य परीक्षा 2012 में पूछा जा चुका है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल का पता का सही रूप है? ऑप्शन है ramesh/coldmail.com, option B है coldmail.com@ramesh, option C है ramesh@http/www.coldmail.com, option D है ramesh@coldmail.com। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ramesh@coldmail.com। यहाँ पे प्रोवाइडर का नाम रहता है। यदि आप गूगल मेल का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे जी मेल रहेगा, यदि आप हॉट मेल का यूज़ करेंगे तो हॉट मेल रहेगा। ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी। यहाँ पे इन्होंने कोल्ड मेल का यूज़ किया है, इसलिए रमेश @ के बाद coldmail.com लिखा गया है। ठीक है, तो ये है हमारा सही उत्तर। आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? ऑप्शन है रैम, फ्लॉपी डिस्क, CD या डिस्क। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, रैम। ठीक है, अगला प्रश्न है, टेली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है नेटवर्किंग के लिए, संचार के लिए, अकाउंटिंग के लिए या DTP के लिए। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, अकाउंटिंग के लिए। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, नियमों का एक सेट है डोमेन, URL, resource locator या प्रोटोकॉल। तो नियमों का एक सेट क्या होता है, मैंने आपको मास्टर वीडियो में बता रखा है, ऑप्शन डी प्रोटोकॉल। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, HTML का पूरा नाम क्या है, यानी कि HTML का फुल फॉर्म क्या है? Hyper text markup language, hyper text markup language, hyper text mail language, hyper text mail language. तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A, hyper text markup language. ठीक है, HTML लैंग्वेज के द्वारा ही वेब पेज का डिजाइन किया जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, गूगल क्या है? ब्राउजर है, वायरस है, सर्च इंजन है या ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी, सर्च इंजन है। वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? कोबोल भाषा पर, मशीन भाषा पर, फोर्टन भाषा पर या बेसिक भाषा पर? तो हम लोग जानते हैं मशीन भाषा क्या होता है, 0 1, और कंप्यूटर हमारा मशीन भाषा पर काम करता है, यानी कि उत्तर होगा हमारा ऑप्शन बी। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक हैं बिल गेट्स, सबीर भाटिया, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, बिल गेट्स। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, विंडोज 10 को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ऑप्शंस है 2012 में, 2014 में, 2015 में या 2013 में। तो विंडोज 10 को 2015 में लॉन्च किया गया था। आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? इसका मतलब है कि माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी के कंप्यूटर में यूज किया गया है। ऑप्शंस है प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी या चतुर्थ पीढ़ी, यानी कि फोर्थ जनरेशन। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, चतुर्थ पीढ़ी। ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर का यूज चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया है। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा इनपुट डिवाइस है? ऑप्शंस है सर्वर, मॉनिटर, प्रिंटर या कीबोर्ड। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, कीबोर्ड। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, MS word किसका उदाहरण है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर का, कंपाइलर का या रनिंग प्रोग्राम का? तो उत्तर हो जाएगा हमारा MS word किसका उदाहरण है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, लाइनक्स किस किस्म का सॉफ्टवेयर है? पॉप राइटर है, हिडन टाइप है, ओपन सोर्स है या शेयरवेयर है? तो इसका उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, ओपन सोर्स है। ठीक है, लाइनक्स हमारा एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को कहा जाता है? इप्रोम, इंटरकॉम, इंटरफेस या इंटरनेट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, इंटरफेस। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। इसमें विषम शब्द हैं एक्सेस या विंडोज 98। विंडोज 98 क्या है हमारा? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। MS-DOS भी हमारा क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और लाइनक्स भी क्या है हमारा? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, एक्सेस। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, ALU का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शंस दिए गए हैं अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट या एल्जेब्रा लॉजिक यूनिट या अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट या नन ऑफ the above. तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A, arithmetic logic unit. ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? बेसिक, फोर्टन, कोबल या पास्कल। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, फोर्टन। फोर्टन क्या है हमारा? एक इंजीनियरिंग और वैज्ञानिक भाषा है। ठीक है, जैसे कि आप नीचे देख पा रहे होंगे। कोबल यह क्या है? एक व्यवसायिक में अनुप्रयोग के लिए इस भाषा का यूज किया जाता है।
वहीं फोर्टन क्या है? इंजीनियरिंग और वैज्ञानिक अनुप्रयोग के लिए इस भाषा का यूज किया जाता है। वहीं पास्कल लैंग्वेज क्या है? सामान्य उपयोग और एक शिक्षण उपकरण के रूप में इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है। वहीं सी और C++ language का यूज कहाँ पे होता है? तो यह सामान्य परियोजना के लिए विशेषकर इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है। आमतौर पर इस लैंग्वेज का सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, ठीक है। वर्तमान में सबसे लोकप्रिय लैंग्वेज है, ठीक है। वहीं प्रोलॉग लैंग्वेज क्या है? तो यह लैंग्वेज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए यूज किया जाता है अधिकतर, ठीक है। वहीं जावा जो है हमारा वेब सामग्री और तेजी से लोकप्रिय हो रही गेमिंग में इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा क्या गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? ऑप्शंस दिए गए थे बेसिक, फोर्टन, कोबल और पास्कल। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, ठीक है। तो चलिए हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, डीवीडी का उदाहरण है hard disk, optical disk, object disk या आउटपुट डिवाइस। तो उत्तर हो जाएगा हमारा डीवीडी क्या है? एक ऑप्टिकल डिस्क के उदाहरण है, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, सीपीयू के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है बस, रजिस्टर, DIMM या ALU। तो उत्तर हो जाएगा हमारा सीपीयू के लिए सामान्य गणित का परफॉर्म करता है कौन? तो ALU, arithmetic logic unit, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? एक्सटर्नल, इंटरनल, वोलाटाइल, ए और बी दोनों। तो उत्तर हो जाएगा हमारा फ्लॉपी डिस्क हमारा एक्सटर्नल मेमोरी के प्रकार हैं, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन इनपुट इकाई है? स्कैनर, माउस, कीबोर्ड या इनमें से सभी। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ये सभी। माउस भी हमारा क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। स्कैनर भी क्या हमारा एक इनपुट डिवाइस है और कीबोर्ड भी क्या है हमारा एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस है? Keyboard, printer, scanner, mouse. Actually यह सारे क्या है हमारे इनपुट डिवाइस हैं, बस एक प्रिंटर को छोड़कर। और यहाँ पे पूछा गया है कि डायग्राम पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो स्कैनर, ठीक है। माउस भी हमारा एक इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी हमारा एक इनपुट डिवाइस है, बस एक प्रिंटर हमारा इनपुट डिवाइस नहीं है। और यहाँ पे पूछा गया है कि डायग्राम पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस है स्कैनर, ठीक है। वहीं आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर, माउस, जॉयस्टिक या मैग्नेटिक टेप। तो उत्तर हो जाएगा हमारा मॉनिटर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, एलसीडी का पूरा नाम क्या है? Liquid central display, lead crystal device, light central display या लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option D, liquid crystal display, ठीक है। वहीं आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है? ऑप्शन है माउस, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, क्रोम या टेली। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, माउस। माउस हमारा क्या है? एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। वहीं अगला प्रश्न है, एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? एवा लवलेस ने, चार्ल्स बेबेज ने या सीमेन कॉर्सकॉब ने या जी एकल ने। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी चार्ल्स बेबेज ने। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? ऑप्शन है द्वितीय पीढ़ी, प्रथम पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी या तृतीय पीढ़ी। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी तृतीय पीढ़ी से। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर का बेसिक आर्किटेक्चर निम्न में से किसके द्वारा विकसित किया गया था? ऑप्शंस हैं Charles Babbage, John von Neumann, Gordon Moore या ब्लेज पास्कल। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option B John von Neumann. ठीक है, इन्होंने ही हमारे कंप्यूटर के बेसिक आर्किटेक्चर को विकसित किया था। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर क्या नाम था? मतलब कि भारत में जो पहला कंप्यूटर बनाया गया था उसका क्या नाम था? अशोक, सिद्धार्थ, बुद्ध या आर्यभट्ट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी सिद्धार्थ। ठीक है, भारत में विकसित पहला कंप्यूटर था कौन? तो सिद्धार्थ। यह इलेक्ट्रॉनिक कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित किया गया था। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, गूगल क्या है? यह प्रश्न कई बार रिपीट किया गया है झारखंड के जेएसएससी एग्जाम में। ठीक है, तो यह क्या है? एक सर्च इंजन है, या क्या ब्राउजर है, या ऑपरेटिंग सिस्टम है, या वायरस है? तो हम लोग सभी जानते हैं गूगल क्या है, यह एक सर्च इंजन है। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के घटक क्या हैं? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट या मेमोरी या कंट्रोल यूनिट या ये सभी। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ये सभी। ठीक है, ये सभी क्या है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के घटक हैं। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, URL का पूर्ण रूप क्या है? Universal resource link, uniform resource locator, universal resource locator या यूनिफॉर्म रिसोर्स लिंक। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option B uniform resource locator. ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, 1 KB में कितने बाइट होते हैं? और यह प्रश्न कई बार जेएसएससी के एग्जाम में रिपीट किया गया है। ठीक है, तो आपको पता ही होगा कि 1 KB में कितने बाइट होते हैं, तो 1024 बाइट होते हैं। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रैम का पूरा नाम क्या है? आप लोगों को यह प्रश्न भी पता ही होगा, रैम का पूरा नाम क्या है? तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, वहीं आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन वोलाटाइल मेमोरी का उदाहरण है? रोम, रैम, प्राइमरी मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी। तो हम लोग को पता है कि वोलाटाइल मेमोरी कौन है, तो रैम है, और नॉन वोलाटाइल कौन है, तो सेकेंडरी मेमोरी, जैसे कि हार्ड डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, पेन ड्राइव हो गया, ये सब हमारे क्या है, नॉन वोलाटाइल मेमोरी। ठीक है, और वोलाटाइल मेमोरी रैम। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, लैन का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन है local area network, local access network, local network या लॉजिकल एरिया नेटवर्क। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option A, local area network. ठीक है, वहीं आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर की प्रथम पीढ़ी की शुरुआत कब से मानी जाती है? 1946 से 56 तक, 1940 से 46 तक, 1955 से 60 तक या 1936 से 46 तक। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए 1946 से 56 तक। ठीक है, वहीं अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग किया गया? ऑप्शंस है वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, आईसी या रजिस्टर। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए वैक्यूम ट्यूब का। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, प्रिंटर, कीबोर्ड और मॉडेम, मॉडेम नहीं, यहाँ पे एक्चुअली होगा मॉडेम। ठीक है, प्रिंटर, कीबोर्ड और मॉडेम जैसे बाहरी डिवाइस कहलाते हैं। Add on devices, peripheral devices, extra hardware devices या PC extension slot and ons. तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी पेरिफेरल डिवाइसेस। ठीक है, प्रिंटर, कीबोर्ड और मॉडेम हमारे क्या है? यह एक पेरिफेरल डिवाइसेस के उदाहरण है। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, किसी स्टोरेज लोकेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रयुक्त नाम या नंबर को क्या कहते हैं? एड्रेस कहते हैं, बाइट कहते हैं, रिकॉर्ड कहते हैं या प्रोग्राम कहते हैं। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन ए एड्रेस। ठीक है, क्या कहते हैं? एड्रेस कहते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, सबसे बड़े से सबसे छोटे क्रम में निम्नलिखित में से कौन सा लिस्टेड है, मतलब कौन सा क्रम सही है सबसे बड़े से सबसे छोटे क्रम में। ऑप्शंस हैं TB, GB, MB या KB। TB terabyte, GB gigabyte, MB megabyte और KB kilobyte. ठीक है, तो वहीं पे यहाँ पे बोला गया है टेराबाइट, GB, MB, KB या TB, MB, GB या KB। Option C GB, TB, MB या KB। Option D TB, terabyte, gigabyte, kilobyte या मेगाबाइट। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए टेराबाइट, उससे छोटा गीगाबाइट, उससे छोटा मेगाबाइट, उससे छोटा किलोबाइट। ठीक है, तो ये सही क्रम है। ठीक है, तो चलिए हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। वहीं अगला प्रश्न है, बाइनरी सिस्टम एक नंबर सिस्टम है जिसका आधार है 2, 4, 6 या 8। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए 2। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, MS word में अपने पिछले एक्शन को रिवर्स करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? कट कमांड का प्रयोग कर सकते हैं, अंडू कमांड का प्रयोग करें या डिलीट की, यानी कि की यहाँ पे है, ठीक है, डिलीट की को प्रेस करें या रीडू कमांड का प्रयोग करें। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी अंडू। एक स्टेज पीछे जाने के लिए हम लोग क्या करते हैं? अंडू करते हैं। ठीक है, अंडू कमांड का प्रयोग करते हैं। और इसकी शॉर्टकट की क्या है? तो कंट्रोल के साथ यदि आप Z को प्रेस करेंगे तो एक स्टेज आप पीछे चले जाएंगे। अगला प्रश्न है, इंस्ट्रक्शनों के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या करना है? मेंटर, इंस्ट्रक्टर, प्रोग्राम या कंपाइलर। तो उत्तर होगा हमारा ऑप्शन सी प्रोग्राम। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी अस्थायी मेमोरी है?
रैम, रोम, रैम और रोम दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी रोम। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, हार्ड डिस्क ड्राइव को किस प्रकार का स्टोरेज माना जाता है? Flash storage, non volatile storage, temporary storage या नॉन परमानेंट स्टोरेज। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option B non volatile storage. ठीक है, वहीं रैम को क्या माना जाता है? तो वोलाटाइल। ठीक है, यहाँ पे पूछा है कि हार्ड डिस्क ड्राइव को किस प्रकार का स्टोरेज माना जाता है, तो नॉन वोलाटाइल। यहाँ पे स्टोर डाटा परमानेंटली सेव रहता है। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, SQL यानी कि स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज का उपयोग निम्न में से किस लिए किया जाता है? Create database, create and modify database, create modify and query database या इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा option C, create modify and query database. ठीक है, ऑप्शन सी। वहीं अगला प्रश्न है जो कि पूछा गया है 2015 के JSSC exam में, निम्नलिखित में से कौन से मेन्यू, यहाँ पे क्या होगा, मेन्यू नहीं मेन्यू, ठीक है, के तहत आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रिंट का विकल्प मिल जाएगा। किस मेन्यू में? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्रिंट का विकल्प मिलेगा। फाइल में, इंसर्ट में, एडिट में या फॉर्मेट में। तो उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, फाइल में। ठीक है, वहीं अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग कि कैरी क्या है? Micro computer, mainframe computer, mini computer या सुपर कंप्यूटर। तो कैरी क्या है? यह एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे यह सेशन समाप्त होता है और मुझे लगता है कि आप लोगों को इतने प्रश्न माइंड में जरूर याद रखना चाहिए JSSC CGL exam के लिए। तो यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय झारखंड।